Hello friends, welcome to our vlog, welcome to our channel Ekansh mom. तो ये सुबह मॉर्निंग का है और ये देखिए कितना अच्छे से भगवा कलर का झंडा लहरा रहा था। और फिर आ, हमने ना patte ki bari bnae थे, हम लोग इसको बड़ी बोलते हैं। तो इसके लिए मैंने जो बैटर तैयार किया था, जो मसाला, उसमें बेसन, चावल का आटा और मसाला पीसा था, जिसमें था थोड़ा सा अदरक और लहसुन का पेस्ट और जीरा, अजवाइन, राई, ये सब पीस कर और मसाले को सबको इस आटे में मिलाकर अच्छे से तो आटा गूँथते हैं ना वैसे गूँथा था। थोड़ा टाइट रखते हैं ना, उससे क्या होता है कि जो बड़ी है ना वो अच्छी बनती है। चावल के आटे की क्वांटिटी और बेसन के आटे की बेसन की क्वांटिटी सेम रहती है। और देखिए कुछ पत्ते बहुत बड़े थे, कुछ छोटे थे, तो मैं इस तरीके से बना रही थी ताकि पत्ते का भी यूज़ हो जाए और अच्छे से बड़ी भी बन जाए। तो ये जो मसाला बैटर तैयार करते हैं मैंने आपको बताया कैसे बनाना है। और इसमें साथ में आप क्या मिलाओगे, स्वाद अनुसार मिर्ची, हल्दी और नमक। थोड़ा सा आप काला नमक भी मिला सकते हैं जिससे कि ये पाचक होता है। और इस तरीके से बनाते हैं। पहले एक पत्ते को पूरा आ, मसाले को लगा दिया, फिर दूसरा छोटा सा पत्ता लिया था उसको भी, अगर बड़ा पत्ता भी लेते हैं तो उसके बाद ये ऊपर के उसको मोड़ कर, और फिर ये जो आप देख रहे हैं ना वीडियो में सेम टू सेम मैंने ऐसे ही पूरी बड़ी बनाई थी। तो ये थोड़ा सा मैंने बड़ा इसलिए रखा है ताकि आप अगर बनाना चाहें तो बना सकते हैं ऐसे देखकर। और फिर इसको इस तरीके से मोड़ेंगे और फिर फिर दूसरे साइड से भी ऐसे ही मोड़ के फिर और उसको मसाला करके। और ये देखिए मैंने उल्टा पकड़ा था, बट जहाँ इस साइड से मोड़ना है, ये जो पहले पत्ता मोड़ा था ना उधर से, उधर मेरा मेरे साइड पे जो भाग है वहाँ से नहीं, जहाँ से मैं मसाला लगा रही हूँ वहाँ से ही उसको मोड़ कर इधर तक लाना है। तो उससे क्या होता है, बड़ी अच्छी टाइट और कड़क बनती है। देखिए अब मैं इसको मोड़ूंगी, इधर से ही मोड़ेंगे, ये जो ये यहाँ से आप अपने साइड में रख के भी मोड़ सकते हैं, मैं इधर रख के मोड़ रही थी क्योंकि उधर से मेरे को बन नहीं रहा था। तो ये देखिए इसको ना थोड़ा सा ऐसा टाइट टाइटनेस के साथ थोड़ा सा ऐसा रोल करते हुए लाना है। और ये देखिए यहाँ एकांश अपनी masti कर रहे हैं, बड़ी भी बन रही है, इधर दूसरे भी काम चल रहे हैं, इधर तरबूज अरबूज कट रहा था। और ये देखिए मेरी बड़ी बन रही थी, ये देखिए ये बन गई एकदम टाइट और एकदम अच्छी वाली बड़ी। अभी हम इसको तेल पानी से या फिर जो होता है ना भाप में पका लेंगे और फिर इसको काट कर इसको हम तेल पे तल भी लेते हैं। दाल के साथ तली हुई बड़ी बहुत अच्छी लगती है। तो ऐसी मेरी दो तीन बड़ी बन गई थी। ये जो तरीका है सासू माँ ने सिखाया था। और फिर जो बड़ी बड़ी बन गई उसके बाद जो बाजू वाली टीनी थी वो क्या लेके आई थी, guitar लेके आई थी। और एक एकांश के, के, के साथ मेरे साथ कुछ परफॉर्मेंस करनी थी उसको, तो उन्होंने बोला कि भाभी मैं लेके आती हूँ guitar. मैं बोला चल लेके आ, हम लोग का काम हो गया था तो मैंने बोला थोड़ी देर हम लोग एंटरटेन कर लेते हैं एक दूसरे को। और यहाँ मेरे बैग्स तैयार होके रखे हुए थे क्योंकि जाना था, तो मैंने बैग कुछ भी अनपैक नहीं किया था, सब पैक्ड ही था, जो सामान था बस वही काम का सामान ही निकाला था। यहाँ टीनी गा रही थी, सॉरी कॉपीराइट के कारण मैं कॉपीराइट आ जाएगा करके मैं नहीं साउंड रख सकती, ओवर वॉइस ही करना पड़ रहा है मुझे। और टीनी बहुत ही अच्छा गाना गाना सीख गई है, guitar भी बहुत अच्छा प्ले करती है। तो हम लोगों ने कम से कम आधा पौन घंटा इसी को टाइम दिया था। मैंने भी बहुत सारे सॉन्ग्स गाए थे। कभी मैं आपको नॉर्मली जब चैनल वो हो जाएगा तो कॉपीराइट का अगर इशू नहीं होगा तो मैं आपको बिल्कुल अपने गाने इस पर डालूँगी, व्लॉग्स में डालूँगी। ये देखिए एकांश को बड़ा अच्छा लग रहा था तो अपनी दादी की गोद में बैठकर गाने सुन रहा था। और माँ को भी पता था टीनी बजाती है guitar बट गाती है, बट उन्होंने भी कभी ऐसा सुना नहीं था उसके उससे, तो वो भी थोड़ा सा एंजॉय कर रहे थे। और फिर वहाँ पे सपना दीदी आती है, वो भी कर रही थी। और ये देखिए, ये सपना दीदी के साथ एकांश को भी ना बड़ा इंटरेस्ट आ रहा था, तो उसने ये बजाने का ले आया था और ये देखिए कैसे बजा रहा था। और इधर टीनी guitar प्ले कर रही थी और एकांश अपना तबला बजा रहा था। हाँ, एकांश को बड़ा अच्छा लगता है ये सब चीज़ों के चीज़ों को एंजॉय करना। तो गाने गा रहे थे और ये बुक भी लेके आई थी साथ में, सॉरी कॉपी, जिसमें उसके सारे गाने लिखे हुए थे, नोट्स लिखे हुए थे, आ, कौन सा नोट कब लेना है, मतलब सिंगिंग का, guitar प्ले करते समय। और मैंने भी थोड़ा सा ट्राई किया था। guitar अगर सीखना चाहे तो अपन लोग हम सीख सकते हैं इजीली। और ये देखिए इधर <laughs> जैसे ऑर्केस्ट्रा नहीं होता है कि वैसे ये सब चीज़ें चल रही थी। और फिर हमारी चाय भी बन गई थी तो हम लोग ने चाय पीना भी शुरू कर दिया था। मेरी चाय भी थी और ये देखिए दादी, एकांश की दादी आ गई थी चाय पीने के लिए। और इधर सब लोग एक दूसरे के साथ इंजॉय कर रहे हैं। माँ तो टीनी को ही देखते जा रही दिखा रही थी तो क्योंकि वो बता रही थी कि बोले बड़ा अच्छा फेस भी इसका बनता है सॉन्ग गाते समय। और इधर एकांश की masti भी चालू थी। ये देखिए एकांश कैसे, एकांश जब दादा दादी के घर में रहता है ना तो ये सब लोग रहते हैं ना, एकांश बहुत इंजॉय करता है। एकांश की लाइफ का ये कहना चाहिए बेस्ट पार्ट रहता है जब वो वहाँ जाता है तो नानी के घर में भी खूब इंजॉय करता है और दादी के घर में भी। अब फिर उसके बाद एकांश के दादाजी आ गए थे कोर्ट से, तो होता है ना एक एज के अकॉर्डिंग भी, और जब बाहर से आओ तो थोड़ी थकान लगती है, तो पापा जी लेट गए थे तो एकांश को बोल रहे थे कि एकांश जाओ तुम पाप दादा दादाजी के कमर में और पैर में वो दबा दो, तो वो, वो दबा के फिर वापस भी दो मिनट में आ गया। और फिर शाम हो गई थी तो ये हम लोग ऊपर छत में गए थे, तो मैंने थोड़ा सा वीडियो ले लिया था क्योंकि ना इतना ट्रैफिक होता है इस टाइम पे यहाँ पे, अभी तो बहुत कम दिख रहा है। और फिर ये दूसरे दिन का वीडियो है जब भीम अंबेडकर जयंती थी, सॉरी अंबेडकर भीम जयंती थी, तो उस दिन पे ये रैली निकली थी। माँ बता रही थी कि इतनी लंबी रैली रहती है, बट पता नहीं इस बार क्यों नहीं निकली इतनी लंबी, छोटी सी ही रैली निकली थी। और फिर बन रहे थे हमारे घर में gulgule. तो gulgule की जो रेसिपी है वो मैं आपको बताती हूँ। इसको क्या करना है, कद्दू, पके कद्दू को काट लो, उसको शक्कर या गुड़ डाल के अच्छे से पका लो, फिर उसको अच्छे से मैश कर लो और फिर उसमें अब पीसने वीसने की ज़रूरत नहीं है। फिर उसमें आप क्या कर सकते हैं, चार बीजी बाकी जो ड्राई फ्रूट्स रहते हैं उनको अच्छे बारीक बारीक कट करके आप इसमें मिला सकते हैं और साथ ही में इसमें गेहूँ का आटा मिलाना है। गेहूँ का आटे की क्वांटिटी कम रखिए क्योंकि क्या होता है फिर ना उसमें थोड़ा सा कड़क बनते हैं और कद्दू जितना ज़्यादा रहेगा, आटा कम रहेगा, उससे क्या रहता है कि gulgule नरम बनते हैं। और फिर इसमें थोड़ी सी तिल्ली, तिल भी मिला दिया था और फिर यहाँ पर बनाना स्टार्ट कर दिया था। बहुत ही सिंपल रेसिपी इसकी तो कोई भी अपने घर में बना सकता है। तो मैंने पूरी रेसिपी इसमें कैप्चर नहीं की थी, मैंने आपको बता दिया इस तरीके से बनाना है, आप बना सकते हैं। और फिर gulgule बनने स्टार्ट हो गए थे और gulgule बहुत ही नरम और बहुत ही स्वादिष्ट बने थे। मीठा भी बहुत उसमें सफिशिएंट था, बहुत ज़्यादा मीठा भी नहीं था और बहुत ज़्यादा कम भी मीठा नहीं था, क्योंकि gulgule बहुत ज़्यादा मीठे भी अच्छे नहीं लगते हैं। और ये देखिए सामने ना वो जो बनाते हैं ना सूपे और ये बाँस का जो काम करते हैं ना, उनका घर है तो वहाँ पे सब वो चीज़ें दिख रही थी। वो खस भी रखी हुई थी उसकी कूलर की। और यहाँ पे भागवत होने देखिए सामने पोस्टर लगा हुआ है, आप देख पा रहे होंगे। तो यहाँ पे ना कलश यात्रा निकल रही थी क्योंकि भागवत स्टार्ट होने वाली थी। और फिर हमारे घर में आए थे मसाले, जो सारे खड़े मसाले होते हैं ना, वो आए थे क्योंकि उनको पी, पीसने के लिए आ, सुखाना पड़ता है पहले। और यहाँ पे पीसा नहीं जाता है आ, कूटते हैं खल थोड़ा सा उसको तेल में गरम करके सारे मसाले के देखिए ये यहाँ पे ये सारे मसाले निकाल रहे हैं। नाम भी मैं आपको बताऊँगी, पता नहीं इसका नाम गेहूँ फाटा था, गेहूँ गेरू खाट फाटा ऐसे कुछ नाम था। सौंफ थी, बड़ा इलायचा, छोटा इलायचा, छबीला, मीठी लकड़ी और ये नागेसर और मीठी लकड़ी मैंने बताया, हरा धना, तेज पान का पत्ता, बहुत सारे अलग अलग टाइप के मसाले लेके आए थे पापा जी। और ये भी गए थे साथ में एकांश के पापा। तो एकांश के दादाजी और पापा ने ये सारे मसाले लाए थे, तो बोल रहे थे कि तुरंत सुखा दो क्योंकि उस दिन बहुत अच्छी धूप निकली थी, क्योंकि धूप के दर्शन बहुत ही कम हो पा रहे थे, पता नहीं बार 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 बादल ही बन जाते थे। हमने तो बहुत सारे काम कर ही नहीं पाए और जो भी करे हैं तो ये धूप के कारण रुक रुक के ये खसखस है, ये सारे मसाले साल भर के हिसाब से ला लिए जाते हैं। और जैसे कभी खड़े मसालों की भी ज़रूरत रहती है तो खड़े मसाले अलग डब्बों में भरकर और कुछ कुछ को सॉरी कम क्वांटिटी में फिर क्या करते हैं उनको, वही मैंने बताया तेल में अच्छे से गर्म करके, हल्का सा तेल डाल के अच्छे से गर्म करके और फिर उनको खलबत्ते में कूट लेते हैं। ये देखिए काली मिर्च है, ये सारी चीज़ें मैं भी निकालने लग रही थी और फिर हम लोग ने धूप में सुखा दिया था। वैसे मसाले सारे बहुत अच्छी क्वालिटी के थे, बट रहता ना एक बार धूप दिखा दो। तो सासू माँ बोल रही थी कि सारे चीज़ों को अलग अलग मत रखो, एक काम करो ऐसे पैकेट्स पैकेट्स में साड़ी बिछाकर सारे उसको सुखा दो। तो देखिए हम लोग ऐसे सुखा रहे थे, आ, सब सब लोगों ने, ये छबीला है, सब लोगों ने हेल्प की थी। यहाँ पे मेरे मेरे हस्बैंड भी थे, वो भी थोड़ा सा कर रहे थे, जीरा लाए थे, मतलब आ, सारे मसाले जो होते हैं जिनकी नीड होती है, क्योंकि मसालों से ही बोलते हैं ना खाने का बहुत अच्छा स्वाद आता है। तो ये एक लिस्ट है मेरे ससुर जी के पास, जायफल भी है तो सारी जो चीज़ें होती हैं वो वो ला लेते हैं साल भर के हिसाब से। और ये देखिए, ये यहाँ पे चटनी पिसा, पीस रही थी, मसाले पीस रहे थे। तो सासू माँ कह रही थी कि ये अपन मिक्सी में ना पीसते हुए इसमें पीसेंगे। मैं पीसने वाली थी, पर एकांश ने बोला दादी पीसेगी, क्योंकि दादी के साथ एकांश को वही वाली चीज़ करनी थी जो वो कर रहा है। देखिए वो उनके ऊपर वो हो रहा है। और ये देखिए यहाँ पे ये मेरी चटनी बन गई है, मैंने इस, हम मैं इसको चटाका बोलती हूँ।
हाँ। हम्म।
और बाकी मसाला पीस रहे देखिए एकांश को ये हरकत करनी थी, इसीलिए वो कर रहा था। फिर पापा जी आए थे, उन्होंने बोला बेटा थोड़ी देर के लिए चलो ताकि माँ थोड़ी देर के लिए मसाला पीस लें। और ये एकांश की हाइट नापी जा रही है, क्योंकि हाइट नापने के लिए एकांश के हाथ खड़े करवाए थे दादाजी ने। और ये देखिए अब ये इनको लेके जा रहा है और बस मुश्किल से दो मिनट रहेगा और वापस आ जाएगा। और फिर हम लोग शाम को गए, थोड़ा सा दोपहर और शाम के बीच का टाइम था। देखिए यहाँ पे कोको एक टीनी का जो पेट है डॉगी, वो था। और ये टीनी पता नहीं इनके घर में जो सारे एल्बम है उसमें दीमक लग रही थी तो सारे सुखाने ले आई। तो मैंने इसके मम्मी पापा की शादी की शादी उसकी मम्मी पापा की उसकी छोटी वाली बुआ की शादी साथ में हुई थी, तो वो उसके सबके एल्बम दिखाई। देखिए कोको बेचारा वहीं बैठा रहता है, ये लोग इधर आ जाते हैं वो वहीं बैठा रहता है। और देखिए कितना प्यारा लग रहा था सन, सनसेट होने वाला था थोड़ी देर बाद। और मैं ऐसे ही छत पे आई थी कुछ काम के लिए, वॉशरूम जाने के लिए थी, छत में वॉशरूम है। और ये देखिए कितना सुंदर, सुबह का भी टाइम पे भी ऐसे ही लगता है और शाम के टाइम पे भी एग्जैक्टली। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you friends, thank for watching.